हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। A vendor purchased bananas at forty, forty rupees per dozen and sold them at ten for thirty six rupees. Find, find his gain और लॉस परसेंट। ठीक है, इस क्वेश्चन को समझा जाता है। ठीक है, देखो क्वेश्चन है कि एक वेंडर साहब हैं, क्या कौन है, एक वेंडर साहब हैं जो बनाना खरीदते हैं और उसे बेचते हैं। उनका काम ही है बनाना खरीदना और उसे बेचना। ठीक है, तो वो वेंडर जो है वह किस रेट में बनाना खरीदते हैं, पर डजन, मतलब फोर्टी रुपीज़ पर डजन, मतलब वह एक डजन के चालीस रुपये के रेट से, इसी रेट से, मतलब एक डजन का चालीस रुपये, मतलब इसी रेट से कि पर डजन फोर्टी रुपीज़, मतलब फोर्टी रुपीज़ पर डजन के रेट से वो बनाना खरीदते हैं और उस बनाना को ten rupees, sorry thirty six rupees पर टेन बनाना बेचते हैं। मतलब समझो एक वेंडर साहब हैं, वह वेंडर साहब जो है बनाना को पर फोर्टी रुपीज़ पर डजन बनाना खरीदते हैं, इस रेट में खरीदते हैं, लेकिन वह बनाना बेचते हैं कैसे, किस रेट में बेचते हैं, thirty, thirty six rupees पर टेन बनाना, thirty six rupees पर टेन बनाना, मतलब टेन बनाना को वह थर्टी, थर्टी सिक्स रुपीज़ में देते हैं। वहीं वह खरीदते हैं बारह बनाना को चालीस में खरीदते हैं, लेकिन वह बेचते हैं किस रेट में, दस, ए, दस बनाना को थर्टी सिक्स रुपीज़ में। तो बताना है कि जो वेंडर साहब हैं उनको गेन हुआ कि लॉस हुआ, तो बताना है कि गेन कितना परसेंट गेन हुआ या कितना परसेंट का लॉस हुआ। ठीक है, तो देखो मान ले, देखो हम सभी जानते हैं कि एक डजन में कितना होता है, एक डजन में कितना होता है आप जानते हो, एक डजन में ट्वेल्व पीसेज होता है। कोई भी चीज़ हो, ये नहीं कि केवल बनाना हो, कि जो भी चीज़ होता है अगर वह पीस में मिलता है तो उसका कोई भी अगर किसी भी संख्या का नंबर ट्वेल्व होता है तो उसे कहते हैं हम लोग वन डजन। ठीक है, तो वहीं वन डजन कितना यूनिट होते हैं आपका, ट्वेल्व पीसेज हो जाते हैं, होते हैं। ठीक है, तो देखो तो वह खरीदते हैं हम, that mean C P of, C P of, C P of कितना, वन डजन, वन डजन कहो या ट्वेल्व बनाना कहो, ठीक है, मैं दोनों लिख देता हूँ। ठीक है, ट्वेल्व बनानाज कहो, कितना कॉस्ट है इसका जो है फोर्टी रुपीज़। सुनो, जो वेंडर साहब हैं इनको तो यह पता नहीं है, इसमें इन वेंडर साहब को तो पता होगा, लेकिन हम लोग को इसमें गिवन नहीं दिया है क्वेश्चन में कि जो वेंडर है वह कितना बनाना खरीदा और कितना बनाना बेचा, नहीं दिया है। बस हमको रेट दिया है कि वह, वह पर फोर्टी रुपीज़ पर डजन के रेट से खरीदते हैं और जो है थर्टी सिक्स रुपीज़ पर टेन बनाना के रेट से वह बेचते हैं। तो ओवरऑल उनको क्या लॉस होता है कि प्रॉफिट होता है, उसको फाइंड आउट करना। तो देखो, तो हम फाइंड आउट कर रहे हैं ट्वेल्व बनाना का, that means one dozen बनाना का सीपी फोर्टी रुपीज़ है। तो देखो ज़्यादा के लिए दिया है तो एक के लिए निकालना है, तो CP of two one banana, CP of one banana कितना होगा, ज़्यादा के लिए दिया है और एक के लिए पूछे क्या करोगे, सिंपली डिवाइड करोगे। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ट्वेल्व हो गया, अब देखो एक बनाना का फोर्टी बाई ट्वेल्व, देखो हम एक के लिए फाइंड आउट करें क्योंकि देखो हम लोग को नहीं पता है कि वह कितना डजन बनाना खरीदते हैं, नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे ओवरऑल एक बनाना का सीपी निकालेंगे, कॉस्ट प्राइस, मतलब एक बनाना का प्राइस कितना पड़ता है और वह कितना एक बनाना को कितना में खरीदते हैं और एक बनाना को कितना में बेचते हैं। इसी से हमको पता चल जाएगा कि उनको ओवरऑल प्रॉफिट हुआ है कि लॉस हुआ है, ठीक है। तो एक बनाना को वह इतना रुपये में खरीदते हैं। अब निकालना है एसपी और बेचते किसमें, SP of twelve, sorry ten banana, no ten banana, SP of ten bananas को कितना में, थर्टी सिक्स रुपीज़ में, ठीक है। तो एसपी ऑफ वन बनाना कितना में, थर्टी सिक्स बाई टेन हो गया, ठीक है। तो यहाँ देखो, तो एक बनाना को इतना में खरीदते हैं और उसे एक बनाना को वो thirty six by ten rupees में बेचते हैं। तो देखना है कि उन्हें गेन होता है कि लॉस होता है। तो देखो यह हमारा फोर्टी बाई ट्वेल्व है और ये थर्टी सिक्स बाई टेन है, तो यह क्या है, सी पी है और यह क्या है, एस पी है, ठीक है। यह सी पी है और यह एस पी है। अब बताना है कि इसमें से कौन सा ग्रेटर है। तो देखो यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके डिनोमिनेटर को सेम करेंगे। तो जब ट्वेल्व और टेन का एलसीएम निकालो तो कितना आएगा आपका, वन ट्वेंटी आएगा। डैट मीन्स होता है या आपका सिक्सटी भी आ सकता है, ठीक है, बारह पे साठ सिक्सटी भी होगा, लेकिन अगर इसको डिनोमिनेटर वन ट्वेंटी भी कर सकते तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो आपको कितना ट्वेल्व और टेन का एलसीएम, एलसीएम निकालोगे तो आपका कितना हो जाएगा, सिक्सटी भी आ जाएगा, ठीक है, सिक्सटी होगा। तो इस ट्वेल्व को सिक्सटी करने के लिए क्या करोगे, तो ट्वेल्व को फाइव से मल्टीप्लाई, अगर नहीं आ रहा देखो इसका ट्वेल्व और टेन का जो एलसीएम होगा कितना होगा, सिक्सटी होगा, ठीक है। तो अगर आपको नहीं मालूम चल रहा है कि इस ट्वेल्व में हम क्या चीज़ से मल्टीप्लाई करेंगे कि ये ट्वेल्व जो है सिक्सटी हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे सिंपली जो है इसे सिक्सटी को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आएगा, फाइव आएगा। तो फाइव से हमने मल्टीप्लाई कर, जब आपने डिनोमिनेटर में किया तो न्यूमिनेटर में भी करना होगा। अब यहाँ थर्टी सिक्स बाई टेन हो गया, और देखो टेन को टेन को टेन में क्या चीज़ से मल्टीप्लाई करोगे या सिक्सटी हो जाएगा, तो सिक्स से अगर नहीं मालूम चल रहा है तो आप सिक्सटी को टेन से डिवाइड करो तो आपका आ जाएगा सिक्स आएगा, देन दोनों में सिक्स से तो कितना हो गया, ट्वेंटी बाई सिक्सटी हो गया, ठीक है, ट्वेंटी बाई सिक्सटी। और ये कितना हो गया, छः एक छत्तीस से छः अट्ठारह, तो ये यहाँ पे फोर्टी होगा जी, फोर्टी था, फोर्टी था, तो ज़ीरो, तो यहाँ पे कितना था ज़ीरो और पाँच हो गए दो सौ हुआ, सही छत्तीस और छत्तीस अट्ठारह तीन इक्कीस, दो सौ सोलह बाई सिक्सटी हो गया, ठीक है। तो देखना अब बताना है कि देखो अब हमारा क्या है, डिनोमिनेटर दोनों का सेम हो गया, तो कंपेयर किससे करेंगे, इसके न्यूमरेटर से। तो बताओ 200 में और 206 में कौन सा ग्रेटर है, 260, इसका मतलब ये वाला greater, that means S P, that means होता है S P is greater than C P, ठीक है, एसपी बढ़ा, इसका मतलब उसे क्या हुआ होगा, गेन हुआ होगा। तो गेन का फॉर्मूला क्या होता है, एसपी माइनस ऑफ सीपी होता है, ठीक है। तो एसपी कितना है, एसपी जो है, अब देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे, चलो चलो थर्टी सिक्स बाई टेन हो गया, और सीपी कितना है, forty by forty by twelve हो गया, ठीक है, फोर्टी बाई ट्वेल्व हो गया। जब इसके डिनोमिनेटर को सेम करोगे, देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को सेम किया था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलरेडी दिया है फोर, आपका थर्टी सिक्स क्या दिया है, two hundred sixteen by sixty minus of आपका ये दिया है फोर्टी वाला दिया है two hundred, two hundred by sixty, ठीक है। अब डिनोमिनेटर सेम हो गया तो क्या करो, सिंपली इसको कॉमन कर लो और इसमें सब्ट्रैक्ट करो, टू हंड्रेड सिक्सटीन में से टू हंड्रेड गया तो आपका सिक्सटीन हो गया, इतना आपका क्या हुआ, गेन हुआ। अब आपको गेन परसेंट निकालना है, गेन परसेंट क्या फार्मूला होता है, gain by C P into hundred. Gain कितना हुआ, sixteen by sixty. C P कितना हुआ, सीपी जो हुआ है, देखो सीपी कितना दिया है आपका, फोर्टी बाई ट्वेल्व दिया है, फोर्टी बाई ट्वेल्व दिया है इंटू क्या हो गया यहाँ पे हंड्रेड हो गया, ठीक है, परसेंटेज। देखो बारह पच्चे यहाँ पे, यहाँ से कैंसिल हो गया, बारह पच्चे साठ, और आपका नहीं यार देखो इससे कर देने के स्टेप और बढ़ जाते हैं, नहीं तो आपको समझ नहीं आता। देखो सिक्सटीन बाई आपका सिक्सटी हो गया, तो आपका ट्वेल्व क्या होगा, ऊपर चला जाता है, twelve by forty into hundred. चलो एक स्टेप बढ़िए जाते हैं, क्या आपको दिक्कत ना हो। देखो ट्वेल्व से कितना बार, फाइव बार में, एंड फाइव से यह कितना बार कट, ट्वेंटी बार में, ट्वेंटी से यह कितना बार में कट गया, टू बार में, एंड टू से ये सिक्सटीन कितना बार, एट बार में, ठीक है। डैट मीन्स जो है उस वेंडर को एटी एट परसेंट का क्या हुआ है, गेन हुआ है, एट परसेंट का एट परसेंट गेन हुआ है, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.